विद्यार्थियों, हिंदी कालांश में कक्षा आठवीं में आपका स्वागत है। आज हम आपकी पूरक पाठ्य पुस्तिका भारत की खोज पढ़ेंगे। हम पढ़ रहे थे पाठ सात, अध्याय सात, Antim Daur Do. राष्ट्रीयता बनाम साम्राज्यवाद, मध्य वर्ग की बेबसी, गांधी का आगमन। मध्य वर्ग की क्या क्या परेशानियाँ थी क्या क्या मजबूरियाँ थी और किस प्रकार से गांधी जी का आगमन होता है। इसका एक भाग हम पढ़ चुके हैं। अगला भाग हम शुरुआत करते हैं इसकी। गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सक्रिय। गांधी मूलतः धर्मप्राण व्यक्ति हैं। वे अपने अंतरतम की गहराइयों तक हिंदू हैं, लेकिन धर्म संबंधी उनकी अवधारणा का किसी सिद्धांत, परंपरा या कर्मकांड से कोई संबंध नहीं है। उनका बुनियादी सरोकार उन नैतिक नियमों में उनके दृढ़ विश्वास से है, जिन्हें वे सत्य या प्रेम के नियम कहते हैं। सत्य और अहिंसा इन दोनों शब्दों को वे एक ही अर्थ के लिए अलग अदल बदल कर इस्तेमाल करते हैं। उनका दावा है कि वे हिंदू धर्म की मूल भावना को समझते हैं। उन्होंने हर उस सिद्धांत और व्यवहार को नामंजूर किया जो उनकी आदर्शवादी व्याख्या से मेल नहीं खाता था। वे सबसे ऊपर नैतिक नियमों की सत्ता मानते हैं, वह भी उस रूप में जिस रूप में उन्होंने खुद उन्हें समझा है। इस भाग में हम जानेंगे कि नेहरू जी गांधी जी के बारे में क्या सोचते थे। गांधी जी जिन्हें हम सब जानते हैं, जिनके बारे में हमने सबने पढ़ा है, तो नेहरू जी ने उनकी व्याख्या किस प्रकार से की है वो हम देखते हैं इस भाग में। गांधी मूलतः धर्मप्राण व्यक्ति हैं जो कि धर्म को मानने वाले थे। वे अपने अंतरतम की गहराइयों तक हिंदू हैं, यानी उनकी सोच, उनकी अवधारणाएँ सब हिंदुत्व से जुड़ी है। लेकिन धर्म संबंधी उनकी अवधारणा का किसी सिद्धांत, परंपरा या कर्मकांड से कोई संबंध नहीं है, है ना। अगर हम धर्म की बात करें तो लोग विभिन्न प्रकार के कर्मकांड करते हैं, उनकी अलग-अलग परंपराएँ होती हैं, उन परंपराओं का कट्टरता से वो पालन करवाते हैं, काफ़ी रूढ़िवादी प्रकृति के होते हैं। परंतु गांधी जी इस प्रकार से नहीं थे। वो धर्म का पालन जरूर करते थे, परंतु कट्टरपंथी नहीं थे।
उनका बुनियादी सरोकार उन नैतिक नियमों में उनके दृढ़ विश्वास से है, जिन्हें वे सत्य और प्रेम के नियम कहते हैं। गांधी जी सत्य और प्रेम के नियमों का पालन करते थे, नैतिक नियमों का पालन करते थे और उन्हीं में दृढ़ विश्वास उनका था। सत्य और अहिंसा, हम जानते हैं, वे कहते थे कि सदा सत्य कहिए, कभी हिंसा न करें। तो इन दोनों शब्दों को वे एक ही अर्थ के लिए अदल बदल कर इस्तेमाल करते थे। उनका दावा है कि वे हिंदू धर्म की मूल भावना को समझते हैं। यानी हिंदुत्व की मूल भावना यही है कि किसी भी प्रकार की निंदा न करें, सदैव सत्य कहें, परोपकार करें, दूसरों के लिए, दूसरों के हितों के लिए कार्य करें। किसी को ऐसे शब्द न कहें जिससे किसी के मन में ठेस पहुँचे, उसे भी वो हिंसा का ही रूप मानते थे। हिंसा का तात्पर्य ये नहीं है कि आप किसी को चोट पहुँचाएँ या किसी के साथ मारपीट करें या खून खराब करें, खून खराबा करें, बल्कि यदि आप अपने शब्दों द्वारा भी किसी को ठेस पहुंचाते हैं, किसी के बारे में निंदा करते हैं, तो वे भी एक तरह से हिंसा का ही रूप होगी। तो गांधी जी जो थे कट्टर हिंदुत्ववादी थे। कैसे? कि हिंदू जो होता है वो किसी को चोट नहीं पहुंचाता, हमेशा परोपकार करता है, हमेशा सत्य की राह पे चलता है। तो ये सारे नियम उनके खुद के थे, वे उन नियमों का ही पालन करते थे। उन्होंने हर उस सिद्धांत और व्यवहार को नामंजूर किया जो उनकी आदर्शवादी व्याख्या से मेल नहीं खाता था। तो ऐसे सारे सिद्धांत और व्यवहार वे ऐसे सारे सिद्धांत और व्यवहार को नामंजूर करते थे, मानते नहीं थे, जो उनकी आदर्शवादी व्याख्या से मेल नहीं खाता था। इसका मतलब है कि जो भले ही हिंदू धर्म की मूल भावना हो या हिंदू धर्म के मूल नियम या सिद्धांत हो, परंतु यदि वो सत्य और अहिंसा के खिलाफ थे तो गांधी जी उन्हें नहीं मानते थे। गांधी जी के लिए सत्य और अहिंसा सर्वोपरि था। वे सबसे ऊपर नैतिक नियमों की सत्ता मानते हैं, वह भी उस रूप में जिस रूप में उन्होंने खुद उन्हें समझा है। नैतिक नियमों को वे सबसे ज़्यादा महत्व देते थे। जीवन के अन्य पक्षों की ही तरह औसत आदमी के लिए इससे राजनीति में परेशानी और अक्सर गलतफहमी पैदा होती है, लेकिन कोई बाधा उन्हें अपनी पसंद के सीधे रास्ते से नहीं हटा पाती, क्योंकि एक सीमा के भीतर वे बराबर अपने को बदल बदलती हुई स्थिति के अनुरूप ढालते चलते हैं। वे हमेशा खुद अपने से शुरुआत करते हैं। उनकी कथनी और करनी में इतना मेल होता है जितना हाथ और दस्ताने में।
कई बार ऐसा होता है कि एक आम साधारण व्यक्ति जो राजनीति में भी है, उसको अपने पक्ष को रखने में, है ना, या अपने उन सिद्धांतों को लेकर चलने में राजनीति के मार्ग में बहुत परेशानियाँ होती हैं और कई बार कुछ गलतफहमियाँ भी हो जाती हैं। लेकिन कोई बाधा उन्हें अपनी पसंद के सीधे रास्ते से नहीं हटा पाती। गांधी जी के सामने शायद कितनी भी गलतफहमियाँ हुई हों या परेशानी आई हो, वो अपने मार्ग से कभी नहीं हटे। जिन रास्तों पर, जिस सिद्धांतिक नियमों पे, नैतिक नियमों पे वो चलते थे, कभी वे उससे डगमगाए नहीं, क्योंकि एक सीमा के भीतर वे बराबर अपने को बदलती हुई स्थिति के अनुरूप ढालते चलते हैं। वो जो भी परिस्थिति होती थी उसके अनुरूप कार्य करते थे। वे हमेशा खुद अपने से ही शुरुआत करते हैं। दूसरों को बदलने के बजाय वे पहले खुद अपने आप में बदलाव लाते थे और फिर दूसरों को उन मार्गों को सही मार्ग पर चलने के लिए बाध्य करते थे। उनकी कथनी और करनी में इतना मेल होता है जितना हाथ और दस्ताने में, है ना? जितना हाथ और हाथ में जो आप ग्लोव्स पहनते हो, दस्ताने जो पहनते हो, तो वो कैसे बिल्कुल एक दूसरे के, क्या कहूँगी मैं कि एक दूसरे के बिल्कुल मिलते जुलते होते हैं, तो वैसे ही कथनी और करनी जो कर कहते हैं वो करते हैं। कई बार लोग क्या होते हैं कि कहते हैं, दूसरों के लिए नियम बनाते हैं, दूसरों से कहने के लिए, करने के लिए कहते हैं, लेकिन स्वयं नहीं करते। परंतु गांधी जी का था कि वे जो कहते थे वो स्वयं करके दिखाते थे और फिर दूसरों, दूसरे लोग उनका अनुकरण करते थे और इसीलिए लोग उन्हें इतना प्यार करते थे और उनकी कही हुई हर बात को मानते भी थे। जिस भारत को वे अपनी इच्छाओं और आदर्शों के अनुसार ढालने जा रहे थे, उसके बारे में उनका विचार था, मैं एक ऐसे भारत के लिए काम करूँगा जिसमें गरीब से गरीब व्यक्ति भी यह महसूस करेगा कि यह उसका देश है, जिसके निर्माण में उसकी आवाज़ प्रभावी है। एक ऐसा भारत जिसमें लोगों के ऊंचे नीचे वर्ग नहीं होंगे। ऐसा भारत जिसमें सब जातियाँ पूरे समभाव से रहेंगी। ऐसे भारत में छुआछूत या नशीली मदिरा और दवाइयों के अभिशाप के लिए कोई जगह नहीं होगी। स्त्रियों और पुरुषों के समान अधिकार होंगे। यही मेरे सपनों का भारत है, जहाँ उन्हें अपनी हिंदू विरासत का गर्व था। वहाँ उन्होंने हिंदू धर्म को एक सार्वभौमिक बाना पहनाने का प्रयत्न किया और सत्य के घेरे में सब धर्मों को शामिल कर लिया। उन्होंने अपनी सांस्कृतिक विरासत को संकीर्ण बनाने से इनकार कर दिया।
बहुत ही अच्छी बात कही है। जब भी हम भारत की बात करते हैं, अपने भारतवर्ष की बात करते हैं तो हमेशा गांधी जी, टैगोर, इनके स्वप्न, उनके सपने की बात आती है कि कैसा भारत आखिर वो चाहते थे। तो यहाँ पे उसको बहुत ही स्पष्ट रूप से नेहरू जी ने उसकी व्याख्या की है कि जिस भारत को वो अपनी इच्छाओं और आदर्शों के अनुसार ढालने जा रहे थे, उसके बारे में उनका विचार था। यानी गांधी जी ने स्वतंत्रता के बाद भी भारत कैसा होना चाहिए, हमारे देश में हम स्वतंत्र तो कर लेंगे अपने देश को, स्वतंत्रता तो अब लगभग उन्हें लगा था कि हाँ अब स्वतंत्रता तो हासिल हो जाएगी, लेकिन उस आज़ाद भारत में लोग कैसे रहेंगे, उस स्वतंत्रता के बाद लोगों का जीवन कैसा होगा, ये बहुत महत्वपूर्ण था। तो गांधी जी के विचार थे कि मैं एक ऐसे भारत के लिए काम करूँगा जिसमें गरीब से गरीब व्यक्ति भी यह महसूस करेगा कि यह उसका देश है, जिसके निर्माण में उसकी आवाज़ प्रभावी है। यानी हर गरीब व्यक्ति को यह एहसास होगा कि ये मेरा अपना देश है, ये मेरा अपना घर है और ये जो इसकी जो नींव डली है इसमें कहीं ना कहीं मेरा भी योगदान है। जब भी उसे कोई तकलीफ़ होगी, उसे कोई परेशानी होगी या उनकी कोई समस्याएँ होंगी गरीब लोगों की, उनकी समस्याओं को भी सुना जाएगा, उनकी समस्याओं का भी समाधान होगा। एक ऐसा भारत जिसमें लोगों के ऊंचे नीचे वर्ग नहीं होंगे। यानी कई बार हम देखते हैं कि जो समाज है या देश है वहाँ पे एक तरह के वर्ग बन जाते हैं, एक अलग अलग स्तर के, कौन अमीर कौन गरीब, है ना, किसकी शिक्षा, उच्च शिक्षा वाले लोग, निम्न शिक्षा वाले लोग, है ना। तो इस तरह के से हम लोगों के ऊँची जाति के लोग, नीची जाति के लोग, इस तरह के लोग हम समाज को इस तरह के वर्गों में विभाजित कर देते हैं। इस तरह से हम लोगों के बीच में भेदभाव करने लगते हैं। लेकिन गांधी जी चाहते थे कि एक ऐसे भारत का निर्माण हो जिसमें ऐसा कोई भेदभाव ना हो, जहाँ पे रंग, जाति, शिक्षा, पैसा, है ना, आर्थिक स्थिति, इनके किसी भी आधार पर, लड़का लड़की, इनके आधार पर कहीं पे भी लोगों के बीच में भेदभाव ना हो, ऊंच नीच ना हो। ऐसा भारत जिसमें सब जातियाँ पूरे समभाव से रहेंगी, जितनी भी जातियाँ हैं वो एक समान दर्जा पाएंगी। ऐसे भारत में छुआछूत या नशीली मदिरा या दवाइयों के अभिशाप के लिए कोई जगह नहीं होगी। पहले बहुत सारी रूढ़िवादी परंपराएं हुआ करती थी। नीची जाति के लोगों को लोग छूते नहीं थे, छुआछूत मानते थे, अछूत मानते थे।
और लोग उन्हें छूते नहीं थे। कई अधिकार उन्हें मंदिरों में आने का अधिकार, ऐसे कई अधिकार उन्हें प्राप्त नहीं होते थे। लोगों को व्यसन हुआ करते थे, नशीली मदिरा और कई दवाइयों के अभिषेक, अभिशाप हुआ करते थे, श्राप जैसा था। परंतु अब इन सब चीज़ों के लिए कोई जगह नहीं होगी। स्त्रियों और पुरुषों को भी समान अधिकार प्राप्त होंगे। और यही जो सपना था वो गांधी जी ने हमारे आज़ाद भारत के लिए देखा था। जहाँ उन्हें अपनी हिंदू विरासत का गर्व था, वहाँ उन्होंने हिंदू धर्म को एक सार्वभौमिक बाना पहनाने का प्रयत्न किया। उन्हें हिंदू विरासत पे बहुत गर्व था और साथ ही हिंदू धर्म को वो सर्व पूरे संसार में एक जैसा सभी लोग उस धर्म को मान्य करें, ऐसा वो बनाना चाहते थे। सत्य घेरे में सब धर्मों को शामिल कर उन्होंने शामिल कर लिया था। उनका ये मानना था कि सभी धर्म समान हैं, सभी धर्म जो हैं उनका जो मूल आधार है वो भी समान है। सभी धर्म एक ही बात कहते हैं और वो है सत्य और अहिंसा। उन्होंने अपनी सांस्कृतिक विरासत को संकीर्ण बनाने से इनकार कर दिया। उन्होंने क्या कहा कि जो हमारी हिंदू जाति है या हमारा जो हिंदुत्व है वो हमें विरासत में मिला है, वही हमारी धरोहर है। तो ये जो हमारी सांस्कृतिक धरोहर है इसे हम सीमित करके नहीं रख सकते, इसे हमें विश्वव्यापी बनाना है। उन्होंने लिखा, भारतीय संस्कृति न हिंदू है न इस्लाम, न पूरी तरह से कुछ और है, यह सबका मिला जुला रूप है। उन्होंने आगे लिखा, मैं चाहता हूँ कि मेरे घर के पास सारे देशों की संस्कृति जितनी स्वतंत्रता से संभव हो उतनी स्वतंत्रता से फैले, लेकिन उसमें से कोई मेरे पैर उखाड़ दे, मुझे ये मंजूर नहीं। आधुनिक विचारधाराओं से प्रभावित होकर उन्होंने कभी अपनी जड़ों को नहीं छोड़ा और उन्हें मजबूती से पकड़े रखा। आगे उन्होंने क्या लिखा कि भारतीय संस्कृति में हम हिंदू, सिर्फ हिंदू का मतलब ये नहीं कि हिंदू जो जातियाँ हैं, ब्राह्मण जाति, क्षत्रिय जाति, सिर्फ ये नहीं है। हिंदू मुसलमान सिर्फ मुसलमान नहीं है, जबकि ये तो सबका मिला जुला रूप है। भारत है ही इतना विशाल, उसमें इतने जाति धर्म के लोग रहते हैं कि हम किसी एक जाति या किसी एक धर्म का पूरा देश नहीं हो सकता। ये तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबका देश है, सब यहाँ पे भाई भाई हैं। ये जो भारतीय संस्कृति है ये तो सबका मिला जुला रूप है। फिर उन्होंने लिखा कि मैं चाहता हूँ कि मेरे घर के पास सारे देशों की संस्कृति जितनी स्वतंत्रता से संभव हो उतनी स्वतंत्रता से फैले, यानी हर देश की हर संस्कृति का हम स्वागत करें, लेकिन हम अपनी जो हमारा जो मूल रूप है हम उससे न छोड़ें, उसकी जड़ों को हम न छोड़ें। हम भले ही आधुनिक विचारधाराओं को का स्वागत करें, उन्हें अपनाएँ, उनमें से अच्छी चीज़ों को ग्रहण करें, लेकिन हम अपनी जड़ों को नहीं छोड़ सकते। हमें उस मूल आधार को पकड़ के रखना है, जकड़ के रहना है और उसके ऊपर हमें विकसित होते रहना है। डूबे हुए लोगों को उठाने की लगन के सामने और सभी बातों की तरह धर्म का भी उनके लिए गौण स्थान था। एक अधभूखे राष्ट्र का न कोई धर्म हो सकता है, न कला, न संगठन। करोड़ों भूखे मरते लोगों के लिए जो कुछ भी उपयोगी हो सकता है वही मेरे लिए सुंदर है। आज हम सबसे पहले ज़िंदगी की ज़रूरी चीज़ें दें और उसके बाद जीवन के लिए शोभा की वस्तुएँ और अलंकार अपने आप आ जाएँगे। उन्होंने कहा, मेरी आकांक्षा है हर आँख से हर आँसू को पोंछ लेना। तो उन्होंने क्या कहा कि जो लोग गर्त में हैं, जिन लोगों के पास सहायता नहीं है, उन लोगों को उठाने की ये जो हमारी पहल है, यही हमारा धर्म है, यही हमारे धर्म का मूल आधार है। एक अधभूखे राष्ट्र में जहाँ पे बहुत से लोग गरीब हैं, बहुत से लोग भूखे मर रहे हैं, वहाँ पे अगर हम कहें कि कला विकसित होगी, संगठन बनेंगे, तो ये संभव नहीं है। हमें सबको उठाकर एक स्तर प्रदान करना पड़ेगा, सबको रोटी कपड़ा मकान देना पड़ेगा। उसके बाद दूसरी जो अलंकार की चीज़ें हैं, जो शोभा की चीज़ें हैं, जो कला है, जो संस्कृति है, जो संगठन है, वो अपने आप ही उनमें आता जाएगा। ज़िंदगी की जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, रोटी कपड़ा मकान, वो हमें हर व्यक्ति तक पहले पहुंचाने का प्रयत्न करना है। और उनकी ये आकांक्षा थी कि हर आँख से हर आँसू को वो पोंछ लेने, कोई भी दुखी न रहे। भले ही गरीब है इंसान तो वो भी सूखी रोटी खाकर ही, दाल रोटी खाकर ही खुश रहे, उसको और कोई तकलीफ़ न हो। उससे रहने के लिए एक छत मिले, के तन को ढकने के लिए कपड़ा मिले और खाने के लिए भोजन मिले। कम से कम हम इतना हर व्यक्ति के लिए कर सकें। तो यही था उनका सपनों का भारत। यह आश्चर्य की बात नहीं है कि इस अद्भुत रूप से तेजस्वी आदमी ने, जिसका पैमाना सबसे गरीब आदमी है, भारत की सामान्य जनता को सम्मोहित कर लिया और उन्हें चुंबक की तरह आकर्षित किया। वे उनको अतीत के साथ भविष्य को जोड़ने वाली कड़ी की तरह जान पड़े। उन्होंने केवल अपने अनुयायियों में नहीं नहीं बल्कि अपने विरोधियों में भी और उन तमाम तटस्थ लोगों में जो इस बारे में निश्चय नहीं कर पाते थे कि क्या सोचना और क्या करना है, एक मनोवैज्ञानिक क्रांति पैदा की।
ये बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ही सही और सटीक बात नेहरू जी ने गांधी जी के बारे में लिखी थी कि ये गांधी जी जो थे, ये अद्भुत तेजस्वी थे, अद्भुत प्रतिभा के ध्वनि के धनी थे कि उनकी जो, उनका जो पैमाना था, उनका जो आधार था वो एक गरीब व्यक्ति था और भारत की संपूर्ण जनता जो थी उनकी बातों को मानती थी, उनकी हर बात पे सम्मोहित हो जाती थी, आकर्षित होती थी उनकी तरफ, चुंबक की तरफ, उनकी बातों को मानती थी। कई उनके अनुयायी भी बन गए थे। उनकी जो बातें थी वो अतीत के साथ उनके भविष्य को जोड़ने वाली कड़ी से, मतलब जो उनका इतिहास है, उनका जो अतीत है, उससे लेके भविष्य में उनको आगे बढ़ने की एक कड़ी नज़र आते थे। न सिर्फ उनके अनुयायी बल्कि उनके जो विरोधी थे वो भी सोच नहीं पाते थे कई बार कि आगे क्या करना है, क्या नहीं करना है। ऐसे लोगों में भी गांधी जी ने एक अद्भुत और मनोवैज्ञानिक क्रांति पैदा की थी। तो यहाँ पे हमारा जो पाठ है इसका दूसरा भाग समाप्त हुआ अध्याय सात का। अगला भाग हम पढ़ेंगे अगले कालांश में।